तो जैसा कि लास्ट अपिसोड आपने देखा था कि लिवाओ और जियान चेन के बीच फाइट स्टाइट जाती है और कमांडर भी अपनी ब्लडशोड आर्मी को जियान चेन पर अटाइक करने के लिए भेज देता है ये देखकर जियान चेन बहुत ही तेजी से पूरी आशो का धेर लगा दिता है इस पर अब लिवाओ खुदी फाइट के लिए रेडी हो जाता है और अपनी स्ट निकालते हुए जियान चेन से कहता है कि मुझे पता है कि तुम्हारा कल्टिविशन पहले से ज्यादा इंप्रूव हो चुका है लेकिन इसका मतलब यह नहीं है कि तुम मुझे जैसे हाई स्परूचल रैल्म के वारियर को भी हरा दोगे जिस पर जियान चेन मुस्कुराते हुए कहता है कि अच्छा ऐसी बात है तो आज मैं तुम पर सिर्फ तीन हमले करूँगा और मैं तुम्हें खत्म कर दूँगा जिस पर बहुत जोर जोर से हासन और कहता है कि लगता है तुम्हारा दिमाग खरावो चुका है और फिर अपनी फॉलन लीवस टेक्टिंग का यूज करते हुए कई सारी स्प्रूचल सोड से जियान चेन पर अटेक कर देते हैं ये देखकर उनकी सैनिकों को लगता है कि आस तो जियान चेन मारा जाएगा च कैसी के साथ जैसे ही लिवाओ के अटेक्ट जियान चेन को टचवनी वाले होते हैं कि तब इन चेन चेन वहाँ से गायब हो जाता है और वहां पर एक बहुत बड़ा बलास्ट होता है ये देखकर लिवाओ है राज्चल के लिए से बchen चारता है कि लिए से पिर पहला पूं और हम देखते हैं कि लिवाओ उपर अटेक लगने से लिवाओ बहुत जादा इंजर्ड हुआता है और उसके समझ में नहीं आ रहा था कि जियांचैन उससे ज्यादा पावरूल कैसे है तब इस जियांचैन अपने सेकेंड टेक को रेडी करते हुए कहता है कि ये सेकेंड स्ल पाया तो वो जबूर मारा जाएगा और जल्दी से कुद को डॉच कर लेता है जिससे वो तो बच जाता है लेकिन उसका एक हाथ जियांचैन के अटेक के भेंट चड़ जाता है इसलिए उसे बहुत जाता दर्द होने लगता है और वो चिलाएं लगता है ये देखकर जिया लगता है तो जियांचैन उस पर अपने शैडव ब्लड स्लैश के सेकेंड़ स्किल अर्थ स्प्लेटिंग स्लैश का यूज कर देता है और जैसे लियुआओ पलेट कर जियांचैन के अटेक को देखता है तो हम देखते हैं कि लियुआओ को तुरंदी बीच से दो टुक्ण के वर्यों को खद्म कर दिया था तभी हम देखते हैं कि जियांचैन की दरफ देखते हुए एक इविल स्मैल देता है और कहता है कि अगली बारी तुमारी है इस पर एक सेने घबराते हुए अपने बाकी लोगों से कहता है कि यह डीमन हमें देख रहा है इसलिए यहां से ज आफिरनों की जियांचैन को ऐइस द्यांचैन के वापके पूरे इसलिए कई इसके को दिस्ट्टों कर सके तो घै 1 फोघींजिविए के पास कितने स्टाउंग वोरियर्स हं जिसके बाद मुटाए धाया मेर νेयारोथ पर दियानोग सरके और धोधी आज मुझे सैटिस्वाइ कर दिया इसलिए अब मैं तुम्हें पर्सनली हैल भीजूंगा जिस पर वो उच्जोरों से चिलाते हुए अपना मूँ फाड़ देता है अब मूँ फाड़ने की वज़े से जियान चैन अपनी स्वाड़ कोई उसके मूँ में घुज़ड़ देता है जिसके वज़े से उसकी वहीं टै रहा था और सोच रहा था कि उसे कुछ भी करके जल से जल से इस्पिरिचल रैल्म का वारियर या होगा वरना वो किसी भी हालत में टैयन लांग को नहीं ख़त्म कर पाएगा और अब जियान चैन के स्पिरिचल रैलम वारियर बनने की सारी पर लिवाव की dead body पटिकी हुई थी क्योंकि वो लिवाव की dead body से उसकी सारी energy को swallow करने वाला था और जैसे ही वो लिवाव की dead body को देखता है तो वो बहुत ज़्यादा खुश हो जाता है क्योंकि उसकी martial spirit third grade की orange martial spirit थी जिसे swallow करने के बाद जियान चैन की Holy Ring of Tranquil Quittis रिकवरो के Orange Level के 3rd grade पर पहुँच जाएगी इसलिए अब जियान चैन और जादा देर ना करते हुए Holy Ring of Tranquil Quittis का यूज़ करते हुए लिवाव की Martial Spirit को स्वालो करने लगता है जिसकी वज़े से उसकी पावर काफी जादा हिनेंस होने लगती है जिसके बाद हम देखते हैं कि अब जियान चैन की Martial Spirit तोड़ी 30 दी कवर हो चुकी थी और अब जियान चैन का अगला स्टैफ ब्रेक्थू करना था इसलिए अब जियान चैन अपनी प्री मॉडियल की का यूज करते हुए ब्रेक्थू गरने लगता है वहीं हम बार सायड ग्रैन फादर के साथ साथ अंकल टैशन और अंकल टैजन को देखते हैं जिने अब जियान चैन की बहुत ही जाता फिक्र हो रही थी क्योंकि भी जियान चैन को 20 दिन हो चुके थे और वो भी तक केव सिवार नहीं आया था जिस पर ग्रैन फादर उन दोनों को जियान चैन पर भरूसर रखने के लिए कहते हैं जैसा कि उन्होंने रखा हुआ है और वो बड़े मज़े में चाई पी रहे होते हैं जिस पर अंकल टाइजन उनसे कहते हैं कि आप तो ऐसे प्रेटेंड कर रहे हैं जैसे कि आपको जियान चैन की जरावी फिक्र नहीं है तभी ग्रैन फादर अपनी सारी चाए एक साथ गटक जाते हैं ये देखकर अंकल टाइजन उनसे पूँचते हैं कि आप एक कप में पानी क्यों पिर रहे हैं ये सुनते ही उन्हें याद आता है कि वो तो चाइप पी रहे थे इसलिए वो हाट हाट चिलाने लगते हैं इसी वक्त जियान चैन भी भारा आने लगता है और हम देखते हैं कि उसने अभी तक लिक्वेड प्री मॉडियल की कि ये टीवन ड्रॉप्स को रिफाइन कर लिया था जिसका मतलब है कि वो प्री मॉडियल की पूल के ट्रांस्फरमेशन से सिर्फ एक स्टेप दूर था और अगले स्टेप को क्रॉस करते ही अब वो स्परिचल रैल्म का वर्यर बनने वारा था लेकिन अभी उसके पास इतना टाइम नहीं था कि वो अगले स्टेप को भी कंप्रेट कर सके इसलिए वो नेक्स टाइम आकर इस स्टेप को कंप्रेट करने का सोचता है और अब आते ही जियान चैन सभी लोगों को ग्रीड करता है जियान चैन को बिल्कुल ठीक देखकर सभी लोग बहुत ज़ादा खुश जाते हैं और ग्राइन फादर जियान चैन की कल्टिवेशन के बारे में उससे पूंचते हैं जिसपर वो बताता है कि अब वो 70% से और है कि वो ट्यान लोग सेक्ट को डिस्ट्रॉई कर देगा यह सुनकर वो खुश जाते हैं और फिर तभी अंकल टैजुन और अंकल टैजुन जियान चैन के लिए एक बॉक्स लेकर आते हैं कि यह यलो लेवल का इंटरमीडिर ग्रेड का एक फाइटिंग वैपन है यह देखर जियान चैन जैसे यह उसकी तरफ अपना हाथ बढ़ाता है तो वो सौड़ खुदा खुद उरकर जियान चैन के हाथ में आ जाती है यह देखर जियान चैन बहुत ज़्यादा खुश होता है और हम देखते हैं कि वो सौड़ जियान चैन की पावर से बिलकुल ही मैच खा रही थी यह देखर जियान चैन कहता है कि वाकई यह बहुत अच्छा वैपन है जसपर अंकल टाइचन और अंकल टाइजूं जियान चैन से कहते हैं कि तुम इससब की बिलकुल लायख हो क्योंकि तुमने हमारे विलेज को कई बार खत्रे से बचाया है और अव हमारा फ्यूचर भी तुम पर ही डिपेंड करता है जिस पर वो कहता है, कि मैं आपको कभी बेन राश नहीं करूंगा इसके बाद जैंचेन उनसे को गिरिड करते हुए वहाँ से जाने किलिए कैदेते हैं जिस पर ग्रेंट फादर और दोनों अंकल जैंचेन को वहाँ से जाने के लिए क्लिया खाते हैं वीडियो पसंद आयो तो लाइक शेयर और कमेंट करना भूलें थांक्स पर वाचिंग